Hello guys, I am Deepak and welcome to magnet accounting. और आज के इस video में हम बात करेंगे Daybook के बारे में। Daybook क्या होती है और कैसे Daybook में reports को देखा जाता है, जानेंगे पूरी डिटेल के साथ। So without waste of time let's start the video. Day book जितनी भी एंट्रीज हम टैली में करते हैं उन सबको एक साथ हम Daybook के अंदर देख सकते हैं, चाहे वो किसी भी वाउचर की क्यों ना हो। तो देखिए, मैनुअल ACCOUNTING में क्या होता है, सबसे पहले हम जर्नल बनाते हैं, फिर लेजर बनाते हैं, फिर उनसे फाइनल अकाउंट तैयार करते हैं। लेकिन टैली में अलग-अलग वाउचर्स दिए होते हैं अलग-अलग एंट्री करने के लिए, और हम उनमें एंट्रीज को रिकॉर्ड करते हैं। बाकी सारा का सारा काम टैली अपने आप कर देता है। अलग-अलग रजिस्टर टैली में तैयार हो जाते हैं, जैसे सेल रजिस्टर, परचेज रजिस्टर। तो अगर हमने सभी वाउचर्स की एंट्रीज को एक साथ देखना हो तो हम Daybook के ज़रिए उनको देख सकते हैं। तो Daybook को Tally Prime में वाउचर के ठीक नीचे दिया गया है, उस पर जाकर एंटर प्रेस करेंगे तो Daybook ओपन हो जाएगी, या फिर डिस्प्ले में जाकर Daybook में जाएंगे तो भी Daybook का ऑप्शन हमें यहाँ पे मिल जाएगा। एक और तरीका है Daybook को ओपन करने का, यहाँ पर गो टू का बटन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ टाइप करेंगे Daybook, तो ये Daybook हमारे सामने आ जाएगी। इस पर एंटर करेंगे तो हमारी Daybook इस तरह से ओपन हो जाएगी। सभी तरीके मैंने आपको बता दिए हैं कि Daybook कैसे ओपन की जाती है। तो जैसे ही Daybook ओपन हुई है तो लास्ट डेट की जो भी ट्रांजैक्शन हमने रिकॉर्ड की है वो यहाँ पर शो हो रही है। अगर हमें किसी पर्टिकुलर डेट की एंट्रीज को चेक करना हो तो F2 press करेंगे और यहाँ पर डेट डालेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो सभी उस डेट की ट्रांजैक्शंस यहाँ आ जाएगी। और अगर हमने किसी पीरियड की एंट्रीज को चेक करना हो तो अल्ट F2 को प्रेस करेंगे और उस पीरियड को सिलेक्ट कर लेंगे और वो पूरे ईयर की एंट्रीज यहाँ शो होने लगेगी। अगर हमने यहाँ पे किसी भी एंट्री को मॉडिफाई करना हो तो उस पर जाकर एंटर करना है और मॉडिफाई कर सकते हैं। अगर हमने किसी एंट्री को डिलीट करना हो तो अल्ट डी करके उसे डिलीट भी कर सकते हैं। या हमें फिर यहाँ पर कोई नई एंट्री को पास करना हो तो हम अल्ट ए को प्रेस करेंगे और डायरेक्टली वाउचर के अंदर आ जाएंगे। यहाँ से हम एंट्रीज को रिकॉर्ड कर सकते हैं। ठीक है जी। तो देखिए यहाँ पर Daybook के अंदर सभी वाउचर्स की एंट्री शो हो रही है। तो अगर हमने इन एंट्रीज को डिटेल में देखना है तो अल्ट एफ फाइव प्रेस करेंगे। तो अल्ट एफ फाइव प्रेस करने पर ये जो एंट्रीज है वो पूरी दिखाई देने लग गई है। और अगर हमें और भी डिटेल चाहिए तो एफ ट्वेल्व को प्रेस करना है। एफ ट्वेल्व को प्रेस करने के बाद हमें जो जो reports देखनी है उनको हम यस कर लेंगे। जैसे कि हमें नरेशन देखनी है उसको यस कर लेंगे, बैंक डिटेल देखनी है उसे यस कर लेंगे, इन्वेंट्री डिटेल देखनी है उसको भी यस कर लेते हैं। फिर एंटर एंटर से हम इसको सेव कर देंगे और ये जो डिटेल है वो सब हमारे सामने आ जाएगी। जैसे मैंने नरेशन ओपन की थी तो नरेशन भी यहाँ शो हो रही है, स्टॉक भी दिखाई दे रहा है।
ठीक है जी। तो देखिए यहाँ पर Daybook है जिसमें सभी वाउचर्स हमें दिखाई दे रहे हैं, लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि किसी पर्टिकुलर वाउचर की एंट्री ही मुझे दिखाई दे, जैसे कि मैं पेमेंट वाउचर की देखना चाहता हूँ, तो मैं F4 press करूँगा। F4 press करने के बाद जो मेरे को वाउचर की एंट्रीज देखनी है यहाँ से हम सिलेक्ट करेंगे। पेमेंट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पर सिर्फ पेमेंट वाउचर की एंट्रीज हमारे सामने आएगी। अगर मुझे रिसिप्ट वाउचर की एंट्रीज को देखना है तो F4 press करेंगे और यहाँ पर रिसिप्ट को सिलेक्ट करेंगे तो रिसिप्ट वाउचर की एंट्रीज यहाँ पर आ जाएगी। ऐसे ही अगर मुझे सेल की एंट्रीज देखनी है तो F4 press करूँगा, यहाँ पर हम सेल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ सारी सेल की एंट्री शो होने लगेगी। अब यहाँ पर हमें कॉलम वाइज रिपोर्ट देखनी है तो हम F8 को प्रेस करेंगे और जो जो डिटेल चाहिए उनको हम यस कर देंगे। यस करके इसको सेव करेंगे तो आप देख सकते हैं कि जो डिटेल है वो सारी कॉलम वाइज आ चुकी है। पार्टी का एड्रेस क्या है, वाउचर्स नंबर क्या है, वाउचर टाइप क्या है, टैक्स नंबर क्या है, ये सारी डिटेल इसमें आ चुकी है। ठीक है जी। तो हम F8 को प्रेस करके कॉलम वाइज भी हम रिपोर्ट देख सकते हैं। अगर हमने सेल की एंट्रीज को ओपन कर रखा है और हम F7 को प्रेस करते हैं तो हमें यहीं पर ही प्रॉफिट शो होने लगेगा। जैसे ही मैंने सेल्स वाउचर की एंट्रीज को ओपन किया और यहाँ पर F7 को प्रेस किया तो यहाँ पे मेरे को प्रॉफिट भी शो हो रहा है। यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट कितना है, कितने परसेंट उसका है, इसमें कॉस्ट कितनी लगी है, सेल कितने में की है, ये सारी डिटेल हमें Daybook में ही शो हो रही है। ठीक है जी। यहाँ पे एक ऑप्शन है चेंज व्यू का। जब हम इस पर क्लिक करेंगे या फिर हम कीबोर्ड की हेल्प से कंट्रोल एच को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा एक्सट्रैक्ट का। जैसे ही हम एक्सट्रैक्ट पर एंटर करेंगे तो हमने एंट्रीज के अंदर कौन-कौन से लेजर्स का यूज किया है वो सब रिपोर्ट्स यहाँ दिखाई देने लग जाएगा। जैसे ही मैं एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करता हूँ तो एंटर प्रेस करूँगा तो जो जो सेल वाउचर के एंट्रीज के अंदर लेजर यूज हुए हैं वो यहाँ पर दिखाई देने लग जाएंगे। अगर मुझे ये भी देखना है कि कौन-कौन सा स्टॉक यहाँ पर यूज किया गया है सेल्स वाउचर के अंदर, तो फिर से मैं यहाँ पर कंट्रोल एच प्रेस करूँगा और इन्वेंट्री वाइज एक्सट्रैक्ट को सिलेक्ट करूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जितने भी, अ, स्टॉक मैंने यूज किया है वो, वो नाम यहाँ पर आ चुके हैं। तो इस तरीके से हम Daybook में एक्सट्रैक्ट करके हम देख सकते हैं। और इसके ठीक नीचे एक ऑप्शन दिया हुआ है एक्सेप्शन रिपोर्ट का। टैली में जो अदर एडिशनल वाउचर्स होते हैं अगर हमने उनकी रिपोर्ट्स भी देखनी हो तो एक्सेप्शन रिपोर्ट में जाकर हम उनको सिलेक्ट करके देख सकते हैं। ठीक है जी। एक लास्ट एंड सबसे अच्छा फीचर यहाँ पर टैली ने दे रखा है रेंज का। अगर हमने इन सभी एंट्रीज में से किसी एंट्री को सिलेक्ट करना है तो हम अल्ट एफ ट्वेल्व को प्रेस करके रेंज का ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं और यहाँ से हम उस एंट्री को सर्च कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर सुमित की ट्रांजैक्शंस को देखना है, चाहे वो सेल वाउचर की हो, परचेज वाउचर की हो, पेमेंट वाउचर की हो, किसी भी की, किसी भी वाउचर की क्यों ना हो, हमें सिर्फ सुमित की ही ट्रांजैक्शंस को चेक करना है।
तो मैं यहाँ पर अल्ट एफ ट्वेल्व प्रेस करूँगा, फिर यहाँ पर वाउचर सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पर लेजर, लेजर का नाम क्या है जो स्टार्ट होता है सुमित से, और एंटर प्रेस करके सेव कर दूंगा। तो जितनी भी ट्रांजैक्शन है सुमित की वो हमें यहाँ पर दिखाई देने लग जाएगी। तो इस तरीके से हम Daybook में सभी रिपोर्ट्स को चेक कर सकते हैं पूरी डिटेल के साथ। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में इतना ही। तो जुड़े रहिएगा एक मैग्नेट की तरह magnet Accounting पर। Thank you guys.